News World India देख रहे हैं आप, मैं आपके साथ Kavendra Chauhan. बुलेटिन की शुरुआत करेंगे। कानपुर के पहले पुलिस कमिश्नर आईपीएस असीम अरुण का वीआरएस स्वीकार हो गया है। वो 15 जनवरी को रिटायर हो जाएंगे। 2 दिन पहले ही कानपुर के पुलिस कमिश्नर रहते हुए उन्होंने वीआरएस मांगा था। असीम अरुण बीजेपी में शामिल होकर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। जानकारी के मुताबिक असीम अरुण कन्नौज सदर सीट से चुनाव लड़ सकते हैं। असीम अरुण 1994 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। वो यूपी एटीएस और यूपी 112 के प्रमुख भी रह चुके हैं। असीम अरुण के अलावा ईडी के ज्वाइंट डायरेक्टर राजेश्वर सिंह ने भी वीआरएस ले लिया है। वो भी बीजेपी के टिकट पर आने वाले विधानसभा में अपनी किस्मत आजमाएंगे। गौरतलब है कि विधानसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के साथ ही असीम अरुण ने फेसबुक पर वीआरएस लेने की घोषणा की थी। उन्होंने जारी किए गए बयान में कहा था कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उन्हें बीजेपी में शामिल होने का प्रस्ताव दिया है। फेसबुक पर पोस्ट शेयर करते हुए उन्होंने लिखा कि वो अब राष्ट्र और समाज सेवा नए रूप में करना चाहते हैं। Uttarakhand में विधानसभा चुनाव नजदीक है, जिसके चलते सियासी गलियारों में हलचल तेज हो चली है। Uttarakhand में भी आचार संहिता लागू होने के चलते सियासी नुमाइंदे सोशल मीडिया के जरिए जनता से संवाद कर रहे हैं। ऐसे में News World India जनप्रतिनिधि के काम को सोशल मीडिया के जरिए जनता तक पहुंचाने में अहम भूमिका निभा रहा है। इसी कड़ी में News World India के हरिद्वार ब्यूरो चीफ अजीम ने बात की बीएसपी के पूर्व विधायक सरवत करीम अंसारी से। क्या कुछ कहा करीम अंसारी ने, आप भी सुनिए।
Uttarakhand में बहुत सर्दी है, लेकिन राजनीतिक पारा जो है अभी चढ़ा हुआ है। आज चुनाव आयोग ने चुनाव की तिथियों का ऐलान कर दिया है। 21 जनवरी को नामांकन शुरू होंगे और 14 फरवरी को यहाँ पर वोट डाले जाएंगे। हम अभी मंगलौर में हैं। मंगलौर से पूर्व विधायक हाजी सरवत करीम अंसारी, जो 2012 में विधायक बने और 2017 में उन्हें हार का सामना करना पड़ा। इनसे बात करते हैं कि चुनाव की किस तरह से इनकी तैयारियां हैं। हाजी जी, News World India में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
2022 चुनाव का आगाज़ हो चुका है। चुनाव आयोग ने चुनाव की तिथियों का ऐलान कर दिया है। आचार संहिता Uttarakhand में लागू हो गई है। अब 2022 को लेकर किस तरह से आपकी तैयारियां हैं?
देखिए, हमारी जहाँ तक बहुजन समाज पार्टी का सवाल है तो हमारी बहुजन समाज पार्टी हमेशा जो है 5 के 5 साल जो है चुनाव में रहती है और चुनाव की तैयारियों में लगी रहती है। आज ये चुनाव ऐलान हो गया है इसका, तो आज भी हम जो है बाखूबी जो है लगे हुए हैं और इंशाअल्लाह हमारी पार्टी और हम जीतेंगे।
2012 में आप पहली बार विधायक बने, कांग्रेस को समर्थन देके उनकी सरकार बनवाई, आपने काफ़ी विकास कार्य करवाए। 2017 में आपको हार का सामना करना पड़ा। 2017 से 2022 तक यहाँ पर कांग्रेस के विधायक हैं, उन्होंने जो विकास कार्य कराए हैं उस पर क्या कहेंगे आप?
आज देखिए, जहां 2012 का सवाल है मेरे विधायक का, तो आज मैं विधायक 12 में रहा और आज वर्तमान में है, तो आज हमारे क्षेत्र की जनता जो है इस बात पे कैलकुलेशन कर रही है, इस बात पे जो है देख रही है कि किसका कार्यकाल सबसे बढ़िया रहा, किसका घटिया रहा। तो जहाँ तक विकास की बात है, पूरे क्षेत्र के अंदर मेरे 2012 से 17 तक का जो विकास है उसकी जो है तारीफ़ हो रही है, उसको जो है लोग याद कर रहे हैं। और नए वर्तमान विधायक ने जो है आज तक जो है कोई भी एक रोड़ी नहीं लगाई विधानसभा में, इसको जो है उसका सामना करना पड़ रहा है। पब्लिक उससे पूछ रही है कि हमारे क्षेत्र में विकास क्यों नहीं कराया आपने, कहाँ रहा आपका विकास का योजना जो है सरकार से मिलती है वो कहाँ पर रही, इससे सवाल जवाब किया जा रहा है।
2012 से 17 तक आप विधायक रहे, इस बीच में आपने जो कार्य कराए उनमें प्रमुख कार्य क्या है?
देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि जहाँ विधानसभा में आप चुनाव लड़ते हैं और जीतते हैं तो सबसे पहले उस विधानसभा की स्थिति को देखना चाहिए। विधानसभा में आप चुनाव लड़ते हैं और जीतते हैं तो सबसे पहले उस विधानसभा की स्थिति को देखना चाहिए, उसके भूगोल को देखना चाहिए कि कहाँ से किसको किसकी चीज़ की ज़रूरत है। कि हमारी विधानसभा जो है मंगलौर, वो हमेशा पिछड़ी हुई विधानसभा रही है। जहाँ तक देश जब से आज़ाद हुआ इसमें आज तक भी कोई ऐसा कार्य नहीं हुआ जिससे हमारी यहाँ की जनता को जो है उसका लाभ मिल सके। शिक्षा के क्षेत्र में हम पिछड़े हुए थे और जी आपके बिजली के क्षेत्र में हम पिछड़े हुए थे, आपके जो है हम अस्पताल के क्षेत्र में पिछड़े हुए थे और यहाँ तक के यहाँ सड़कों के क्षेत्र में भी हम पिछड़े हुए थे। मैंने 2012 में जो देखा कि भाई हमारी विधानसभा को किस किस चीज़ की ज़रूरत है, तो देखो विकास में सबसे बड़ी चीज़ आती है तरक्की के लिए शिक्षा। हमारे यहाँ कोई शिक्षा का कोई अभाव था, बहुत बुरी तरीके से अभाव था, यहाँ पर कोई भी शिक्षा नहीं थी। मैंने सबसे पहले शिक्षा को प्रायोरिटी पे लेते हुए अपने इसको यहाँ के जो ज़रूरत थी उसको जो है पूरा करने के लिए मैंने यहाँ 2 डिग्री कॉलेज बनवाए, जिसमें एक आप देखते होंगे जीटी रोड पे चल रहा जर्नल लड़का लड़कियों का, और दूसरा शिखर में बनवाया था वो लड़कियों लड़कियों का था। और
ये मंगलौर का जो क्षेत्र है किसानों का क्षेत्र है, आपने किसानों के लिए क्या किया?
मैं वही तो बताना चाह रहा हूँ, इसमें लड़कियों का जो है क्षेत्र में मैं जो डिग्री कॉलेज बना और उसमें जो है उसमें सिर्फ लड़की लड़कियों का था। जहाँ तक उसकी बात है बिजली की, तो बिजली के मैंने 3 जो है यहाँ बिजली घर बनवाए। आपने देखना किलान रोड पर चल रहा है, मुंडलाने में चल रहा है। तो अस्पताल के रूप में आ जाए तो इनके हमारे भगवानपुर के बैठे हैं, इनको अस्पताल बनवा के दिया, लेकिन आज तक उसमें जो है नए वर्तमान विधायक ने कोई डॉक्टर लाने के काम नहीं किया। इसी तरीके से नए वर्तमान जान में सीकर में जो स्कूल बना वहाँ भी जो है कभी स्टाफ लाने का उसने काम नहीं किया। जहाँ तक काश्तकारों की बात है तो काश्तकार हमारा क्षेत्र है और ये विकास जब होना तो ये सबका होता है। इसमें काश्तकार भी को भी क्षेत्रों का भी विकास होता है, इसमें गरीब का भी विकास होता है, इसमें और लोगों का भी विकास होता है। हमने हर क्षेत्र में जो है यहाँ विकास करने का काम किया। आज तक जो है उस विकास को जो है याद किया जा रहा है और आगे भी हम जो है चुनाव में लड़ेंगे तो विकास के ऊपर ही लड़ेंगे।
यदि मंगलौर की जनता आपको 2022 में चुनती है, विधायक बनाती है, तो क्या ऐसे कार्य हैं जो आप 2012 से 17 तक नहीं करवा सके और अब करवाएंगे?
देखिए, इसमें बहुत चीज़ें हैं भाई। लड़कों के रोज़गार के मामले में ये नहीं हम करा पाए क्योंकि रोज़गार बहुत ज़रूरी चीज़ होती है नए जनरेशन के लिए। तो लड़कों के रोज़गार के मामले में ये नहीं हम करा पाए क्योंकि रोज़गार बहुत ज़रूरी चीज़ होती है नए जनरेशन के लिए। तो इन जो चीज़ें बची हुई हैं जो हमारी नज़र में आएंगी उनको जो है हम पूरा करने का काम करेंगे और उनको अपने क्षेत्र को जो है साफ़ सुथरा बनाने का काम करेंगे।
कितने आश्वस्त हैं आप कि मंगलौर की जनता आपको 2022 में चुनने जा रही है?
देखिए, आज जो हमारे और नए वर्तमान विधायक की तुलना हो रही है विकास के मामले में, तो उसके विकास के मामले में तो जो है यहाँ की जनता जो है हमें जो है सराह रही है। और भाई जो विकास नहीं हुआ उनको जो है याद दिला रही कि आपने कुछ नहीं करा। तो हमारा तो विकास का मुद्दा है, विकास के मुद्दे पर जो हम लड़ेंगे और आगे भी विकास कराने का काम करेंगे अपने उसमें।
आखिरी सवाल, 2012 में बसपा के 3 विधायक थे जिन्होंने कांग्रेस को समर्थन देकर कांग्रेस की सरकार बनाई, 5 साल कांग्रेस की सरकार चलवाई। यदि 2022 में फिर वही स्थिति आती है कि कांग्रेस या बीजेपी को बसपा की जरूरत पड़ती है, तो किसे सपोर्ट करना पसंद करेंगे?
देखिए, जहाँ तक बसपा के समर्थन की बात है, आप जानते हैं अच्छी तरीके से हम राष्ट्रीय पार्टी के सदस्य अगर चुन कर गए तो हमारी जो नेता आदरणीय बहन कुमारीवती जी निर्णय लेगी उसके अनुसार जो है हम जो है उसमें जो है वोट देने का काम करेंगे।
धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ मंगलौर से पूर्व विधायक हाजी सरवत करीम अंसारी जी, जिनका साफ तौर से कहना है कि मैंने जो विकास करवाए 2012 से 2017 तक, उसके बेस पर मैं यहाँ चुनाव लड़ने जा रहा हूँ और यहाँ की जनता मुझे 2022 में जिताने जा रही है। अपने सहयोगी विनोद चौधरी के साथ मैं Mohammad Azeem, News World India, Haridwar.
Uttarakhand के तमाम बड़े उभरते मुद्दों पर एक चर्चा ऐसी भी जिसमें लोगों ने अपनी अपनी राय दी और मौजूदा सरकार के कार्यों पर सवाल उठाए। सरकार से ही सवाल किए गए। इसी के साथ कौन है सीएम की गद्दी का असल हकदार, इस पर भी कई गंभीर चर्चा हुई। क्या कुछ कहा जनता ने, इसको आप जरा सुनिएगा।
नमस्कार, मैं निशा भाटिया और इस वक्त आप देख रहे हैं News World India के खास कार्यक्रम चाय पर चर्चा में। तो आज होगी मुद्दे की बात, Uttarakhand के तमाम मुद्दों से जुड़ी बातें आज हम लोगों से करेंगे और जानेंगे कि क्या है उनकी आम समस्या का असल समाधान। सरकारों से सवाल भी करेंगे कि क्या इस वक्त चल रहा है, यहाँ पर मौजूदा जो जनता की समस्या है उनका हल क्यों नहीं हो रहा है। और इसी चर्चा को लेकर जो सारी सरकारें हैं वो अपने चुनावी मुद्दों के साथ अब इस बार 2022 का विधानसभा चुनाव लड़ेंगी। तो मैं आपको एक बार रिमाइंड करा देती हूँ कि कौन कौन सी सरकारें इस बार चुनावी मुद्दों के साथ लड़ने वाली है चुनाव। तो मैं पहले बता देती हूँ, बीजेपी जो सरकार है वो अब विकास कार्य मुद्दों से जुड़ी मुद्दों पर अब इस बार चुनाव लड़ेंगी। और इसी के साथ मैं आपको बता दूं, कांग्रेस कहीं ना कहीं महिला सशक्तिकरण और बेरोजगारी पर अपना इस बार चुनाव लड़ने की तैयारी में है। और जो तीसरा विकल्प कहीं ना कहीं Uttarakhand को मिला हुआ है आम आदमी पार्टी का। आम आदमी पार्टी ने अपनी कई सारी गारंटी के तहत Uttarakhand की जनता के आगे एक अपना तीसरा विकल्प कायम कर दिया है। मैं आपको एक बार जल्दी से उस 4-5 गारंटीज के एक बार रिमाइंड करा देती हूँ कि पहली गारंटी 300 यूनिट फ्री बिजली दी जाएगी, दूसरी कि 5000 रुपए की धनराशि हर बेरोजगार के खाते में डाली जाएगी जब तक उसे रोजगार नहीं मिल जाता, तीसरी गारंटी तीर्थ यात्रा मुफ्त कर दी जाएगी, चौथी गारंटी महिला के अकाउंट में हर महीने 1000 रुपए आया करेंगे। और इसी के साथ कहीं ना कहीं उन्होंने अभी कुछ समय पहले जब वो अपना चुनावी बिगुल फूकने Uttarakhand आए थे तो उन्होंने एक घोषणा कर दी कि Uttarakhand में जो भी परिवार का शहीद होता है तो उस परिवार को 1 करोड़ रुपए की धनराशि उनको सहायता के रूप में दी जाएगी। और इसी के साथ जो भी रिटायर्ड ऑफिसर्स होंगे उनको एक सरकारी नौकरी का पद दिया जाएगा। ये काफ़ी बड़ी बड़ी घोषणाएं उन्होंने करी हैं। अब देखना होगा कि असल में वो इसको करने के लिए सक्षम होंगे या नहीं। लोगों से जानेंगे कि क्या है असल मामला। तो मैं अब लोगों से जानती हूँ इस चर्चा पर कि आपका क्या मानना है, 2022 विधानसभा चुनाव अब करीब आ चुके हैं, बीजेपी, कांग्रेस या फिर नया तीसरा विकल्प के लिए ढूंढ रही है जनता?
मैडम मेरे ख्याल से तो कांग्रेस ही आएगी, क्योंकि कांग्रेस के राज में सब आदमी सुकून में थे, चैन में थे। जब से बीजेपी आई इन्होंने कोई भी ऐसा काम नहीं किया जो हमें इन्होंने सपने दिखाए, कोई पूरा नहीं हुआ। ठीक है ना। महंगाई देख लीजिए आप, पेट्रोल कहाँ पहुँच गया, 100 रुपये के पास। खाने का सामान देख लीजिए आप, मतलब एक गरीब आदमी के लिए तो जीना दूर हो गया है। तो इस बार तो सबने सोच रखा है कि इस बार कांग्रेस को ही लेके आना है।
अगर कांग्रेस सरकार में आती है तो वो कौन कौन से मुद्दे होंगे जिस पर इस बार कांग्रेस जीत सकती है और क्या करेगी वो कांग्रेस सत्ता में आकर?
सबसे पहले तो खाने पीने से सस्ती करेगी, पेट्रोल के रेट नीचे आएंगे, और यहाँ की रोडों की हालत देख लो आप। कांग्रेस के राज में सब कुछ बहुत बढ़िया था, कंफर्टेबल फील हो रहा था। जब से बीजेपी सरकार आई, हर चीज़ मतलब आदमी के कंट्रोल से बाहर हो रही है।
अब हम और लोगों से भी जानते हैं कि असल में है क्या हकीकत। पहले इन्होंने ये बात करी है कि विकास कार्य मुद्दों पे कहीं ना कहीं कांग्रेस ने लोगों का दिल जीता है। अब हम और एक और हमारे साथ व्यक्ति जुड़े हैं तो हम इनसे पूछते हैं कि Uttarakhand नाम सुनते ही आपको सबसे पहले क्या सूझती है बात?
ये सबसे बड़ा तीर्थ स्थल है, पर्यटक स्थल है और यहाँ पर आने वाले लोग यही चाहते हैं कि सस्ता हो, सारा कुछ बढ़िया हो, सड़कें अच्छी हों, मगर यहाँ तो हाल बहुत बुरा है। महंगाई एक बहुत बढ़ चुकी है, हर चीज़ में महंगाई हो चुकी है। तो इसलिए इस बार यही है कि कांग्रेस आ जाए।
तो किन विकास कार्य मुद्दों को लेकर आप इस बार कांग्रेस को वोट देंगे?
हर तरीके से यह बेरोजगारी बढ़ चुकी है, 2 साल से कोरोना आ रखा है तो कंट्रोल तो कर नहीं पा रही है सरकार। अब देखते हैं कि ये सरकार क्या कर लेती है।
इस टाइम हमारी ज़िंदगी में तो महंगाई का बहुत असर है। अब सिलेंडर को ले लीजिए, मोदी जी ने सिलेंडर तो कह दिया महिलाओं को कि हम सिलेंडर सबको देंगे, प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, गाँव गाँव में शहरों में सिलेंडर मिल रहा है, लेकिन उसको भरवाने के लिए भी तो 1000 रुपये बंदा इकट्ठा करेगा, इंसान 1000 रुपये इकट्ठा करेगा पहले, तभी तो सिलेंडर भरवाएगा। खाली सिलेंडर लेकर क्या लेके नाचेगा वो कोई।
मैं आपसे जानना चाहूंगी कि आपने जिस तरीके से युवा बेरोजगारी पर बहुत अच्छी बात कही कि लगातार जो यहाँ पर गांधी पार्क के पास लगातार प्रदर्शन हो रहे हैं युवाओं को लेकर, पर मैं ये जानना चाहूंगी कि Uttarakhand को एक चेहरा तो चाहिए, तो वो कौन होगा चेहरा?
देखिए, 21 साल हो चुके हैं आज़ाद हुए हुए, यूपी से अलग हुए हुए, आज़ाद भी नहीं। तो दो सरकार हमने देख ली है, भाजपा भी कांग्रेस भी। तो सीधी सी बात है, आम आदमी पार्टी से कर्नल कोठियाल को एक मौका देना चाहिए। जब हमने 21 साल देख चुके हैं तो 5 साल और एक मौका दे सकते हैं इनको हम। तो सीधी बात है, एक बार मौका कोठियाल सर को भी देख के देते हैं क्या करते हैं।
तो मैं जानना चाहूंगी कि आप Uttarakhand वासी हैं और मैं ये जानना चाहूंगी कि Uttarakhand में कितना विकास हुआ है बीजेपी के कार्यकाल में, कांग्रेस के कार्यकाल में?
बीजेपी के कार्यकाल में भी काफ़ी विकास हुआ है, कांग्रेस के कार्यकाल में भी विकास हुआ है, परंतु जो आधारशिला होनी चाहिए थी विकास की, उस हिसाब से नहीं हो पाया और जो रफ्तार होनी चाहिए थी कि डबल इंजन की सरकार थी, उस हिसाब से भी कार्य नहीं हो पाया है।
कौन होगा इस बार सीएम का चेहरा, कौन सी पार्टी होगी वो सत्ताधारी पार्टी?
अगर मैं चाहूँ तो चाहता तो बीजेपी को तो हट नहीं आएगी, कांग्रेस में आ सकती है, मगर इस समय जो सबसे मान्यता मानी जा रही है वो कोठियाल जी की मानी जा रही है, आम आदमी पार्टी की, क्योंकि उनने दिल्ली में बहुत काम करा है आम आदमी पार्टी ने। तो हम एक बार ये भी चाहेंगे बदलाव कि आम आदमी पार्टी आए।
तो ये था लोगों का विचार और इसी के साथ चाय पर चर्चा की तमाम चर्चाओं में ये उभर कर सामने आया है कि जनता विकास चाहती है, जनता वो सरकार चाहती है जो विकास कार्यों पर दे ध्यान और इसके अलावा जो लोगों की निजी समस्या उस पर भी ध्यान दे सरकारें। तो इसी के साथ आज हमारे स्पेशल प्रोग्राम चाय पर चर्चा में बस इतना ही। बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार। आज हम मौजूद हैं Uttarakhand की राजधानी की एक ऐसी विधानसभा जहां के विधायक हैं विनोद चमोली जी। जी हम बात कर रहे हैं धर्मपुर विधानसभा की, जहां पर मौजूदा विधायक दो बार मेयर रह चुके हैं और इसके अलावा अब वो यहां के तत्कालीन विधायक हैं और जिन्होंने कांग्रेस के जो दिनेश अग्रवाल थे उनको इस बार भारी वोटों से हराकर अब अपनी जगह यहां पर बना ली है। इसके साथ ही आज हम यहां की विधानसभा में लोगों से जानने पहुंचे हैं कि 2022 विधानसभा चुनाव को लेकर इस विधानसभा क्षेत्र के अंदर क्या क्या विकास कार्यों में अभी भी देरी रही है, किन किन विकास कार्य मुद्दों पर सरकार अभी भी खामोश है। इस चीज को लेकर आज हम पहुंचे हैं धर्मपुर विधानसभा, जहां हम लोगों से जानेंगे कि क्या विकास कार्य मुद्दे होने चाहिए यहाँ को विकास की ओर ले जाने के लिए और अभी तक किन किन सरकारें जो आई हैं उन्होंने क्या क्या काम किया, इस पर भी हम बातचीत करेंगे। तो मैं आपसे जानना चाहूंगी कि 2022 विधानसभा चुनाव में धर्मपुर विधानसभा के अंदर क्या क्या विकास कार्यों को लेकर आप कहना चाहेंगे?
भाई विकास कार्य हमारे, हम विद्या विहार में रहते हैं। अब हमारे तरफ तो थोड़ा बहुत हो रहा है, थोड़ा विकास तो हो ही रहा है ना। अब जो भी गवर्नमेंट कर रही है क्या कर सकते हैं।
आपको क्या लगता है कि इस बार आप किसको वोट देने वाले हैं इस विधानसभा से?
हम तो जो अब हमारे बीजेपी का जो नेता जो खड़ा होगा उसे देंगे।
किन विकास कार्य मुद्दों को लेकर आप इस बार चुनाव में बीजेपी को वोट देने वाले हैं?
हाँ जी, बीजेपी को।
किन मुद्दों को लेकर?
मुद्दे मतलब जो है जो काम कर रही है मोदी सरकार, बाकी तो जैसा भी है वो कुछ तो काम।
क्या आप मुझे गिना सकते हैं किन किन विकास कार्यों पर अभी सरकार, इस वक्त आप बीजेपी की बात कर रहे हैं तो क्या क्या वो काम कर रही है?
अरे भाई हम जो मतलब हम टीवी पे देख रहे हैं उसके हिसाब से तो मतलब अब पहाड़ पर तो जाके देख नहीं रहे हम।
हम और लोगों से भी जानते हैं कि क्या इस वक्त माहौल बना हुआ है धर्मपुर विधानसभा का, किन किन विकास कार्यों पर अभी सरकार ने काम नहीं किया है। तो मैं आपसे जानना चाहूंगी कि 2022 विधानसभा चुनाव को लेकर आप इस बार बीजेपी, कांग्रेस या तीसरे विकल्प की बात कर रहे हैं?
ओनली सिर्फ बीजेपी। बीजेपी सबसे बेस्ट, और जो भी काम कर रहे हैं सबसे अच्छा कर रहे हैं वो। उनके जैसा काम आज तक किसी नेता ने नहीं किया, ना ही कर पाएंगे आगे।
तो क्या आप मुझे गिना सकते हैं कि बीजेपी इस वक्त कितने विकास कार्य कर चुकी है?
विकास है 99% समझ लीजिए आप, और ज़्यादा विकास करेंगे इस बार आने पे, और मैं बीजेपी को ही वोट दूंगा।
आपके हिसाब से इस क्षेत्र में क्या बीजेपी ने विकास
इस बीजेपी इस गुजरात में सब चीज़ किया है, लाइट पानी हर चीज़ है, टाइम से रोड है आपका सबका। एक बार कोई भी बात होती है एकदम कॉल करो, एकदम कार्रवाई होती है, हर चीज़ है।
किया?
सही चल रही है यहाँ Uttarakhand में ना, मतलब कोई दंगा नहीं, कोई फसाद नहीं, किसी बात की कोई वो नहीं है। हमारी पुलिस भी अच्छी है Uttarakhand की और बाकी सब यहाँ के लोग भी ठीक है, बढ़िया चल रहा है। छोटे से लेके बड़े तक, ठेले वाले हो कोई भी हो, सबका छोटा रोजगार अच्छा चल रहा है, कोई किसी को रोका वोका नहीं करा जाता। नगर निगम भी हमारा बढ़िया है, पुलिस प्रशासन भी हमारा सही है, हर तहजीब से बात करते हैं, हर बंदे से सही से बात करते हैं।
एक्चुअली क्या है, मैं पॉलिटिक्स में इतना नहीं जानता हूँ, जितनी नॉलेज थी मैंने बता दिया।
नहीं, फिर भी आपकी आम जनता की जो समस्याएं हैं उनमें से मुख्य समस्या क्या रहेगी?
मैं नहीं बता सकता।
तो जैसे कि उन्होंने बताया कि काफ़ी सारी समस्याएं तो हैं, फिर भी इसके बावजूद जो भी सरकार सत्ता में आई है, इनके यहाँ जो भी विधायक सत्ता में आए हैं उन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया है। तो मैं आपसे भी जानना चाहूँगी कि 2022 विधानसभा चुनाव को लेकर क्या है आपका इरादा, बीजेपी, कांग्रेस या कोई अन्य पार्टी?
इस समय जो है ना, कांग्रेस का तो मतलब इतना लग नहीं रहा, लेकिन हाँ बीजेपी का चांस ज़्यादा लग रहा, बीजेपी का चांस ज़्यादा लग रहा है इस समय। फिर भी कह नहीं सकते, चुनाव के ऊपर बात पे है। हाँ हाँ हाँ,
व्यापारियों के काम में कोरोना काल के दौरान मैं आपसे जानना चाहूंगी कि आपके पास भी दुकान है, तो फिर इस चीज़ को लेकर आपके कोरोना काल में क्या क्या असर हुआ था?
एक तो काम बड़ा मंदा हो गया और दूसरा जो है अब काम सुधरा है तो फिर कोरोना में लॉकडाउन लगने के चांस बन रहे हैं।
तो आपको क्या लगता है कि कौन हो सकता है इस बार यहाँ इस क्षेत्र से विधायक?
इसमें हम इस टाइम तो सरकार जो है Uttarakhand में जो लहर जो चल रही है कांग्रेस पार्टी की दिख रही है, तो उम्मीद है कि हमें राहुल जी आएंगे और कुछ विकास करेंगे इस देश का।
तो आप क्या सोचते हैं कि कौन से विकास कार्य मुद्दे होंगे जो इस बार इस क्षेत्र के लिए होने चाहिए, इस Uttarakhand के लिए होने चाहिए?
मैम सबसे पहला रोजगार है बेरोजगारी, ठीक है। जितने भी लड़के हैं, पढ़ाई स्टूडेंट हैं, सब हैं, वो बेरोजगार फिर रहे हैं। लॉकडाउन के अलावा कितने लड़के ऐसे जिन्होंने पढ़ाई छोड़ दी अपनी। लॉकडाउन जब लगा लोग अपने घर में बंद हो गए, 6-6 महीने के 3-3 महीने का लॉकडाउन लगा। उसके बाद जो है जो गरीब व्यापार छोटा दल का आदमी है, उन्होंने अब काम बंद हो गया तो उनके लड़के जो है सब बंद हो गई, पढ़ाई वढ़ाई सब बंद हो चुकी। तो जो फीस स्कूल की जो फीस सरकार ने कहा था कि हम स्कूल की फ़ीस माफ़ करवाएंगे, वो स्कूल की फ़ीस स्कूल वालों ने माफ़ नहीं करी, स्कूल की पूरी फ़ीस लेते रहे।
क्या आपने इसे निजी ज़िंदगी में महसूस किया कि आपके कोई जानकार हो जिनके साथ ऐसा हुआ, स्कूल की फीस माफ़ होने की बात कही हो पर लेकिन ना हुई हो?
नहीं हुई, हमारी नहीं हुई, किसी और हमारे जो गांव में है, विलेज में है, सब किसी की नहीं हुई। पूरी फ़ीस ली गई है, पूरे साल की फ़ीस ली गई है, जिसमें पूरे साल की फीस में मान के चलो कि 15-20 हज़ार बैठती है एक बच्चे की फ़ीस।
तो उसमें कुछ भी माफ़ नहीं करा। पूरी स्कूल वालों ने पूरी फीस लिया है। सरकार ने कहा था कि माफ़ होएगी या हाफ होएगी, उसकी हाफ ली, कोई ऐसा कुछ नहीं हुआ, पूरी हाफ ली है। इस बच्चे के कारण 2 साल स्कूल बंद रहे, तो बच्चों ने जो है पढ़ाई, कुछ बच्चे काम करने निकल गए लॉकडाउन के बाद कि स्कूल खुलेंगे खुलेंगे, 3 महीने हुए, 6 महीने हुए, बंद रहा, बीच में खुला, फिर बंद हुआ, छोटे बच्चों के स्कूल खुले, बाद में इंटर वालों के खुले, पर कुछ नहीं हुआ ऐसा। कुछ बच्चों ने पढ़ाई भी छोड़ दी इस कारण।
कोरोना के बाद आपकी जिंदगी में क्या सबसे बड़ा असर पड़ा है?
सबसे बड़ा असर पड़ा है व्यापार पे, व्यापार पे पड़ा है, बेरोजगारी पे पड़ा है, स्टूडेंट पे पड़ा है, और सारे जितने छोटे दल के लोग हैं उन पे पड़ा है। जीएसटी के कारण जो लगा है व्यापार, बड़े बड़े आदमी जैसे मुकेश अंबानी है, उन पे तो कुछ पड़ेगा नहीं, फर्क पड़ेगा छोटे आदमियों पे फर्क पड़ेगा। जैसे ये हो गए, ठेली वाले हो गए, विक्रम वाले हो गए, आदमी आम आदमी हो गया, मजदूर हो गया, उन पे फ़र्क पड़ता है।
आपको क्या लगता है कि इस बार जो भी सरकार में आए वो सबसे पहले किस चीज़ को दूर करे?
सबसे पहले जो मैम, एक तो सबसे पहले यह है कि जितने भी किसान का मुद्दा, मेन चीज़ है किसान का मुद्दा है। जब किसान को फ़ायदा होगा तो हमें भी फ़ायदा होगा, व्यापार को फ़ायदा होगा। तो सबसे पहला मुद्दा किसान का है कि किसान को आदमी, सरकार आए सबसे पहले किसान का मुद्दा हल करे।
तो जैसा कि इन्होंने बताया है कि किसान का मुद्दा पहले उठना चाहिए, फिर जो भी सरकार आए वो विकास कार्यों पे, बेरोजगारी पे, युवाओं पर ज़्यादा ध्यान दे। तो मैं आखिर में आपसे एक सवाल उठाऊंगी कि आप मुझे कुछ 3 ऐसे मुद्दे बता दिए, ऐसे विकास कार्य बता दीजिए जो यहाँ पर इस क्षेत्र में होने अभी बाकी हैं।
एक तो स्मार्ट सिटी बताया इन्होंने कि स्मार्ट सिटी हम बनाएंगे, उसमें भी टाइम लगेगा, वो देखते हैं कब तक पूरा होता है। मोदी जी ने कहा कि स्मार्ट सिटी हम बनाएंगे और अभी टाइम लगेगा उसमें। दूसरा मुद्दा है जल, पानी का, पानी भी यहाँ साफ़ नहीं है, तो उसका भी इन्होंने कार्य कर रहे हैं कि पानी हम साफ़ करेंगे। तीसरा मुद्दा जो है इनका हाईवे बनाने का है, जो 3 इन्होंने करे हैं कि केदारनाथ और बिजली विभाग हाईवे बनाने का जो मुद्दा उठाया इन्होंने कि 2025 या 26 तक पूरा करेंगे, दिल्ली और जयपुर वाला, देहरादून से जो दिल्ली वाला जो हाईवे तैयार करने की है 2025 यानी 26 तक का है शायद। तो वो मुद्दा है वो कि बनाए सरकार, करे तो वादा पूरा करे अपना।
तो आखिर में सवाल करूंगी मैं आपसे एक और कि सीएम की गद्दी पर कौन होना चाहिए युवाओं के हिसाब से?
युवाओं के हिसाब से मैम जो लहर दिख रही है वो कांग्रेस पार्टी की दिख रही है अब, क्योंकि लोग बाग परेशान हैं, बहुत परेशान हैं, क्योंकि हर सरकार जो है हर बार तो नहीं आती। कुछ लोग बात सोचते हैं कि नया कुछ हो, कुछ नई सरकार आए, नया कुछ करे। आम आदमी पार्टी भी कर रही है, केजरीवाल भी आ रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हम जो भी बिजली पुलिस का या आर्मी का कोई मरता है, एक जवान मरता है तो हम 1 करोड़ रुपये परिवार को देंगे। सब अपनी अपनी राय बता रहे हैं कि अपनी, पर हमें लगता है कि यहाँ जो मुद्दा है कांग्रेस का पकड़ ज़्यादा है, आम आदमी पार्टी को भी टाइम लगेगा। और जो है कांग्रेस सरकार आनी चाहिए।
तो देखिए, युवाओं का मानना तो साफ सीधा है कि अब Uttarakhand बदलाव चाहता है, युवा बदलाव चाहते हैं। कांग्रेस पार्टी का जो मुद्दा है वो कहीं ना कहीं इस वक्त युवाओं के लिए एक मजबूत मुद्दा है। तो आज मैं इस रिपोर्ट को यहीं खत्म करती हूँ। बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।
तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद।